Hello everyone, welcome to 24/7 IAS। मेरा नाम है प्रीति चौधरी और मैपिंग सीरीज की आज आपकी ये वीडियो है साढ़े ग्यारह बजे से स्टार्ट होती है। I hope time अब आपको याद रहने वाला है। बहुत सारी वीडियोस हम कुछ कर चुके हैं, गल्फ कर चुके हैं, स्ट्रेट कर चुके हैं, मेजर माउंटेन रेंजेस हम आपकी कर चुके हैं, राइट। सबको याद होंगी वो सारी चीजें, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके प्रीलिम्स के लिए, स्पेशली प्रीलिम्स 2024 अगर क्लियर करना है, सारी मैपिंग की सीरीज आप देखेंगे अगर जो भी वीडियोस हमारी आने वाली है तो आपका मैपिंग के क्वेश्चंस तो डन है, ये समझ लो, ठीक है। और इसी बात से स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्लास को। हमें करने हैं आज इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस। क्या करने हैं आज हमें, जो भी आपके इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो कुछ हम आपके करने वाले हैं, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस आज हम आपके करने वाले हैं, लेकिन खास क्या है इस वीडियो में, भाई खास ये है कि याद होने वाले हैं आपको उन ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर्स आज हम मेनली करने वाले हैं। और मेंबर्स जो अभी तक आप परेशान थे कि मैम याद नहीं हो रहे, वो मेंबर्स आपको याद हो जाएंगे क्योंकि हम करने वाले हैं आपके ट्रिक्स के साथ। ट्रिक्स मैं आपको बताने वाली हूं जिससे कि आपके याद हो जाएं। G seven, G twenty, SAARC, ASEAN, ये सब ऑर्गेनाइजेशंस, आपका Mekong Ganga cooperation, Gulf cooperation council, Arctic council, ये सब आज हम करने वाले हैं। तो I hope सब एक्साइटेड होंगे। ज्यादा टाइम नहीं लगता है इस वीडियो को देखने में, लेकिन आपके क्वेश्चंस को क्लियर, आपको कौन को क्वेश्चंस करा सकती है ये वाली वीडियो, तो आपको देखनी है। साढ़े ग्यारह बजे जुड़ सकते हैं आप लोग। अब देख लेते हैं सबसे पहले आपकी आसियान क्या है। ASEAN, association of South East Asian nation, association of South East Asian nation इसकी फुल फॉर्म है, राइट। अब आसियान में कितने मेंबर्स हैं एक बार सब बता देंगे। दस मेंबर है क्या? जल्दी बताओ सब। दस मेंबर है, पंद्रह मेंबर है, कितने मेंबर है बताइए सब, बता दो कितने मेंबर है बताइए। मैं देख रही हूँ आपके कमेंट, जल्दी जल्दी आंसर करो भाई। गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून हो गया सब, अब आंसर करेंगे सब, जल्दी बताओ, बताओ सब। देखिए बताओ, आरसेप भी बना था आसियान से ही, तो आपको वो नहीं बताना। दस मेंबर है क्या? दिख भी रहे होंगे आपके, गोला सा बना हुआ है भाई आसियान का, ये ऐसा आपका नक्शा है, मैप है। और इसके कितने मेंबर है आपके? ये सारे मेंबर्स इसके हैं जो कि आपको दिख रहे हैं। म्यांमार है, वियतनाम है, लाओस है, थाईलैंड है, फिलीपींस है, कंबोडिया है, मलेशिया है, सिंगापुर है, इंडोनेशिया है, ब्रुनेई है आपका। अब याद कैसे होगा मैम? तो याद आपको होगा ट्रिक से। तो क्या ट्रिक है आसियान कंट्रीज की? ट्रिक है बीपीएल टीवी मिम्स। क्या ट्रिक है? बीपीएल टीवी मिम्क, ठीक है। तो बीपीएल से क्या है आपका, बी से क्या है, ब्रुनेई होने वाला है। ध्यान से सुनो, बी से आपका है ब्रुनेई, पी से आपका है फिलीपीन, एल से आपका है लाओस। तो बीपीएल याद हो गया, बीपीएल, बीपीएल टीवी, बीपीएल का टीवी। तो बी से ब्रुनेई है, पी से आपका फिलीपींस है, एल से आपका लाओस है, टी से आपका थाईलैंड है और वी से आपका वियतनाम है। टी से थाईलैंड है, वी से वियतनाम है। मिम्क से क्या है आपका मलेशिया, एम से।
आई से क्या हो जाएगा? इंडोनेशिया। दूसरा एक और एम है तो यहाँ पे क्या है आपका? याद रखना म्यांमार है, म्यांमार है। अब सी और एस आता है तो देखिए भैया लाओस आ गया, वियतनाम आ गया, तो उनका तीसरा भाई तो आएगा ही ना। कौन सा है तीसरा भाई? यस, कंबोडिया है तीसरा भाई, तो कंबोडिया आ जाएगा। और एस से आपका है सिंगापुर, थाईलैंड आया तो भाई सिंगापुर भी आएगा तो सिंगापुर हो जाएगा। बीपीएल टीवी मिम्स याद रखनी है, ये ट्रिक आपकी है आसियान कंट्रीज के लिए। आगे बढ़ते हैं, आपके जी सेवन कंट्रीज करनी है हमें। कौन सी कंट्रीज करनी है? जी सेवन कंट्रीज करनी है। देखो जी सेवन कंट्रीज पहले जी एट थी, रशिया को हटाया गया तो वो बनी आपकी जी सेवन कंट्रीज, राइट। तो जी एट की अगर बात होती है तो मान ला जी एट में कौन एक और थी? रशिया था। यस, रशिया यूक्रेन वॉर याद है ना थोड़ा सा, ठीक है, चलो क्या ही बोले। तो जी सेवन कंट्रीज की बात कर लेते हैं। जी सेवन कंट्रीज के लिए क्या ट्रिक है आपकी? जी सेवन से याद रखना जी, क्या याद रखोगे? जी सेवन से याद रखना है जी। जी सेवन कंट्रीज जो आपकी जी सेवन देश हैं उनका फेवरेट आपका क्या है? जूस है। क्या है उनका फेवरेट आपका? जूस है। उनका फेवरेट आपका जूस है। तो जी से आपकी कौन सी कंट्री है? जर्मनी आ जाएगी। फेवरेट का एफ कैपिटल है तो आपकी फ्रांस आ जाएगी। और जूस से क्या है? जे फॉर जापान है, you for USA है, I for Italy है, सी फॉर कनाडा है और ई फॉर आपका इंग्लैंड है। तो याद रखना है G seven countries favourite is juice. Juice बहुत पीती हैं जी सेवन कंट्रीज आपकी, तो G seven countries favourite is juice. G से जर्मनी, एफ से फ्रांस, जे से आपका क्या है? जापान है, आई से क्या है? यू से क्या है आपका? बताइए जल्दी से। यूएसए है, इटली है, कनाडा है और आपका इंग्लैंड है। राइट एवरीवन, जल्दी से एक बार सब लिख दो क्या आपकी ट्रिक है जी सेवन कंट्रीज की। जर्मनी, ठीक है, UK, France, Canada, US, Italy, Japan. याद रखना G seven countries favourite is juice. आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट ट्रिक जो हमारी है, trick to remember SAARC countries की बात कर लेते हैं। सार्क कंट्रीज इंडिया मेंबर है क्या इसका? बिल्कुल है। सार्क कंट्रीज को देखते हैं कितने कंट्रीज हैं इसमें आपके, आठ कंट्रीज हैं। और ट्रिक आपका है एमबीबीएस पेन। अब जो एमबीबीएस कर रहे हैं, पेन तो एक होता है कि सालों साल अपने चले जाते हैं, उम्र चली जाती है, तो ट्रिक आपकी है एमबीबीएस पेन। आठ देश हैं। अच्छा, बिम्स्टेक एक और ऑर्गेनाइजेशन है। आपका होमवर्क क्वेश्चन ये आपका है कि बिम्स्टेक में कितने मेंबर्स आपके हैं? सात मेंबर्स हैं, मैंने बता दिया, लेकिन कौन कौन से सात देश आपके हैं एक बार सब आंसर कर दो। वन सेकेंड, जल्दी सब आंसर कर दो कि कितने आपके हैं बिम्स्टेक में मेंबर्स, बताइए सब। एमबीबीएस पेन यहाँ है ट्रिक। एम से आपका है मालदीव्स, बी से आपका है बांग्लादेश, दूसरे बी से है भूटान, एस से आपका है श्रीलंका, पी से पेन आ गया अब तो पी पाकिस्तान से शुरू हो रहा है आपका पेन, अफगानिस्तान ए, आई इंडिया और एन से है आपका नेपाल। क्लियर है? एमबीबीएस पेन आपकी सात कंट्रीज की ट्रिक है। देख लेते हैं यहाँ पर एमबीबीएस पेन, एमबीबीएस से क्या है आपका? मालदीव्स है, ठीक है, आपका भूटान है, आपका बांग्लादेश है, एस से आपका क्या है? श्रीलंका है, पेन से आपका पाकिस्तान है, ए से आपका अफगानिस्तान है, आई से आपका इंडिया है, एन से आपका नेपाल है। याद हो गया सात कंट्रीज, आठ कंट्रीज आई होप सबको याद हो गई होंगी आप लोगों की।
ओके एवरीवन, नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं आपके trick to remember G twenty countries. G twenty countries को याद करने के लिए क्या ट्रिक है? गुरुजी, गुरुजी सीता अब एसएससी एफसीआई में जॉब करती है। देखिए जी ट्वेंटी बीस देश है, याद करने बिल्कुल मुश्किल है, लेकिन यहां से याद होने वाला है। गुरुजी सीता अब एसएससी एफसीआई में जॉब करती है। सब एक बार चैट बॉक्स में लिखेंगे गुरुजी सीता अब एसएससी एफसीआई में जॉब करती है। याद कर लेते हैं, जी से आपका क्या है? जर्मनी है। यू से आपका यूएसए है। आर से क्या है? गुरु, तो आर से आपका रशिया है। दूसरे यू से आपका यूके है, यूनाइटेड किंगडम है। अब आपका जे जे आई आ जाएगा, गुरु जी है क्योंकि, और जे आई दोनों कैपिटल हैं, तो आपका जापान और आपका इटली, ये मोस्टली दोनों एक साथ ही आते हैं, जापान इटली। अब से क्या है आपका? सऊदी अरेबिया, सऊदी अरेबिया हो जाएगा। क्लियर है? ओके एवरीवन, ठीक है, ओके, आई होप सबको समझ में आ रहा होगा ये सारी चीजें जो हम कर रहे हैं। एसएससी एफसीआई भी यहाँ पर लिखे हुए हैं, तो Saudi Arabia, Indonesia, Turkey, Argentina, आपका ब्राजील यहाँ पर हो जाएगा। A B is for Argentina, आपका B is for Brazil. Clear है? एस से आपका ये वाला सऊदी अरेबिया है, दूसरे एस से आपका साउथ अफ्रीका है, दूसरे एस से आपका क्या है? साउथ अफ्रीका है। सीता की हम यहाँ बात करते हैं तो एस से आपका क्या है? साउथ कोरिया है। क्या है? साउथ कोरिया है, सऊदी अरेबिया है। ओके, गुरुजी की बात करी, जी से जर्मनी है, यू से आपका यूएसए, आर से रशिया है, यू से यूके है। सीता की बात करी तो एस से सऊदी अरेबिया मान लो, आई से इंडोनेशिया है, टी से टर्की है, ए से आपका अर्जेंटीना है। अब की बात करेंगे तो ए से आपका ऑस्ट्रेलिया है, बी से आपका ब्राजील है। एफसीआई की बात कर लेते हैं तो क्या है एफसीआई में? आपको जल्दी बताओ एफसीआई में क्या हो जाएगा आपका? एसएससी हो गया, साउथ ऑफ अफ्रीका हो गया, साउथ कोरिया, कनाडा हो गया। एफ से आपका फ्रांस है, सी, इस वाले सी से आपका क्या है भाई? चाइना है, आई से इंडिया है। क्लियर है? मे, मे में क्या है? मैक्सिको, और ई से आपका European Union है। तो I hope G twenty countries अब आपको क्लियर होंगी। देखिए जी सेवन में, जी एट में जब हम ये वाली कंट्रीज मिला देते हैं तो आपकी जी ट्वेंटी कंट्रीज बन जाती है। ओके, सार्क कर लिया है हमने, जी ट्वेंटी भी अब हमने कर लिया है। अब हम करने वाले हैं मेकोंग गंगा कॉपरेशन कंट्रीज, आपकी एमसीसी कंट्रीज कौन सी हैं। और इसके लिए सिंपल सी ट्रिक है, लिमका टीवी। लिमका तो सब पीते होंगे ना, लिमका टीवी, टीवी देखते हुए लिमका पीते हो तो आपकी मेकोंग गंगा कॉपरेशन के मेंबर हैं वो। क्या है लिमका टीवी से? एल से क्या होगा आपका? लाओस है। क्लियर है? आई से आपका इंडिया है, एम से आपका म्यांमार है, सी से आपका कंबोडिया है। क्लियर है? लिमका की हम बात कर रहे हैं तो आपका यहां से हो जाएगा कंबोडिया। टीवी की बात आई है, टी से क्या है? थाईलैंड है, वी से आपका वियतनाम है। तो ये आपका हो जाता है मेकोंग गंगा कॉपरेशन कंट्रीज। ये वाले देश, ये मैप है आपका मेकोंग गंगा कॉपरेशन कंट्रीज के लिए। क्लियर है भाई? क्लियर है?
इसके बाद आपका है Gulf Cooperation Council. Gulf Cooperation Council की हम बात करने वाले हैं, तो गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल देख लेते हैं आपकी क्या ट्रिक है। Bus to Qatar and Kuwait, कोई एक बस है जो कि आपकी कतार और कुवैत जा रही है, बस टू कतार एंड आपका कुवैत। कितने मेंबर हैं इसके आपके, बताओ कितने मेंबर है सब इसके, बताओ भाई। गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल के कितने मेंबर है एक बार सब बता देंगे मुझे। क्या इतने ही मेंबर है आपके इसके, क्या इतने ही मेंबर है बताओ, कोई और तो मेंबर नहीं है ना इसका। देखिए बी से आपका है बहरीन, क्लियर है, यू से आपका है यूएई, एस से क्या होगा सऊदी अरब, आपका सऊदी अरेबिया है, ठीक है। कतार, क्यू से कतार ही है और के से आपका कुवैत ही है। क्लियर है भाई, गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, एक बार मैप देख लेते हैं गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल का, ठीक है, ओके। क्या ट्रिक थी हमारी, bus to Qatar and Kuwait, right. B से आपका क्या है बहरीन है, यू से आपका क्या है यूएई है, एस से सऊदी अरेबिया है, क्यू से आपका कतार है और के से आपका कुवैत है। अब मैंने बोला था कि कोई और मेंबर तो नहीं है, यही आपका टेस्ट था, तो आपको बताना है क्या ओमान आपका जीसीसी का मेंबर है, बताओ क्या ओमान आपका जीसीसी का मेंबर है, बताओ जल्दी से आंसर करो, क्या ओमान आपका जीसीसी का मेंबर है या नहीं है, बताओ। सबको आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि क्या ओमान आपका जीसीसी गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल का मेंबर है या फिर नहीं है। और इसी के साथ आर्कटिक काउंसिल भी कर लेते हैं। आर्कटिक काउंसिल आपकी आर्कटिक कंट्रीज के बनी होगी, कौन कौन सी कंट्रीज से बनी है बताओ जल्दी से। तो Russian CD is fun, Russian CD is fun, ठीक है। रशियन की जो सीडी जो आप कहते हैं, सीडी देखते थे ना पहले मूवीज देखते, तो रशियन सीडी इज फन आपकी मूवी है। आर से आपका क्या होगा, रशियन से आपका हो गया रशिया, यहाँ पर इसका मतलब है रशियन। सीडी का मतलब क्या होगा, सी से है कनाडा, डी से है आपका डेनमार्क, तो सीडी कनाडा डेनमार्क। इज मतलब क्या है आपका आइसलैंड और आपका स्वीडन, क्लियर है, आइसलैंड और स्वीडन। फन एफ से है आपका फिनलैंड, यू से है आपका यूएस और एन से है आपका नॉर्वे, क्लियर है। तो रशियन सीडी इज फन आपकी ट्रिक है आर्कटिक काउंसिल कंट्रीज की। आई होप सबको समझ में आया होगा। ऐसे ही वीडियोस के लिए आप जुड़ सकते हैं साढ़े ग्यारह बजे इलेवन थर्टी ए एम पर मैपिंग सीरीज के लिए। Thank you so much everyone, good luck.